प्रश्न तीन, टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, जहाँ टू ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो क्या दिया हुआ है, तो दिया हुआ है tan two A, tan two A बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री, ए माइनस अठारह डिग्री ये दिया हुआ है। टेन टू ए बराबर क्या दिया हुआ है, कॉट ए माइनस अठारह डिग्री। तो ये कौन सा सूत्र पे है, देखिए ये जो है टेन नाइन्टी, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, और कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा। तो यहाँ पे टेन टू ए को यानी टेन थीटा बराबर क्या होता है, कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो टेन टू ए है तो थीटा की जगह पे क्या है, टू ए है, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो हम टेन टू ए को कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा के रूप में लिख लेंगे, क्योंकि थीटा के जगह पे टू ए है। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं कॉट नब्बे डिग्री, कॉट नब्बे डिग्री माइनस टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री। इस तरह हम लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि टेन थीटा बराबर क्या होता है, कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है टेन थीटा। तो थीटा की जगह पे क्या है, टू ए है, थीटा की जगह पे टू ए है, तो टेन थीटा बराबर क्या लिख देंगे, यानी टेन टू ए बराबर कॉट नब्बे डिग्री माइनस टू ए, ठीक है। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो देखिए इधर भी कॉट है, इधर भी कॉट है, तो दोनों तरफ कॉट हो गया। टेन टू ए को कॉट में बदल दिए, टेन को कॉट में बदल दिए हैं। यहाँ पे क्यों बदले हैं, क्योंकि इधर भी कॉट है। अब देखिए आप चाहें तो इसको भी बदल सकते हैं, इन दोनों में से किसी एक को बदलना है, या तो कॉट को टेन में बदल दें या टेन को कॉट में बदल दें, तो भी उत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको भी बदल करके उत्तर ला सकते हैं। तो हम इसको बदल रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि इसको बदलना ज़्यादा आसान है, क्योंकि इसको फिर लिखना होगा नब्बे डिग्री माइनस ए माइनस अठारह डिग्री, ठीक है। तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, हल तो हो जाएगा लेकिन ये जल्दी हल होगा। तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। अब बीच में क्या है, बराबर है और दोनों तरफ कॉट है, ठीक है। तो कॉट नब्बे डिग्री माइनस टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री है, तो दोनों तरफ कॉट है यानी बराबर के दाएं तरफ भी कॉट है और बराबर के बाएं तरफ भी कॉट है, तो जो थीटा है वो भी बराबर होगा, यानी जो कोण है वो भी बराबर होगा क्योंकि दोनों तरफ कॉट है, यानी तो लिख देंगे नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री माइनस टू ए बराबर ए माइनस अठारह डिग्री, यानी ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होगा क्योंकि जब दोनों तरफ कॉट है तो तो थीटा भी दोनों तरफ बराबर होगा आपस में। तो नब्बे डिग्री माइनस टू ए बराबर ए माइनस अठारह डिग्री लिख देंगे यहाँ पे। तो देखिए अब माइनस टू ए को इधर लाएंगे या इस तरह लिख लेते हैं नब्बे डिग्री माइनस अठारह को इधर लाते हैं तो प्लस अठारह डिग्री हो जाएगा, ठीक है। माइनस अठारह डिग्री बराबर के दायां तरफ है तो माइनस अठारह डिग्री को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस अठारह डिग्री, ठीक है, बराबर ए इधर है तो ए लिख लेंगे और माइनस टू ए है, बराबर के बायां तरफ क्या है, माइनस टू ए है, तो बायां से दायां तरफ लाएंगे तो प्लस टू ए हो जाएगा। तो नब्बे डिग्री और अठारह डिग्री कितना हो जाएगा, इसको जोड़ देंगे तो नौ आठ नौ एक दस, तो नब्बे अठारह एक सौ आठ, तो एक सौ आठ डिग्री बराबर ए प्लस टू ए। तो देखिए ए प्लस टू ए कितना हो जाएगा, तीन ए हो जाएगा, तो इस तरह लिख लेंगे। तो एक सौ आठ डिग्री बराबर तीन ए हो गया, अतः ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा एक सौ आठ डिग्री बटा तीन। ये कैसे होगा, क्योंकि बराबर के दायां तरफ तीन जो है ए के साथ गुना में है, तो तीन को अगर हम बायां तरफ भेज दें तो भाग में हो जाएगा, यानी एक सौ आठ डिग्री बटा तीन लिख लेंगे ए बराबर। तो ए बराबर कितना आ गया, बराबर तीन से एक सौ आठ डिग्री को भाग देंगे तो तीन तिहाई नौ, एक इधर गया तो अठारह हो गया, यानी तीन छक अठारह, तो छत्तीस तिया एक सौ आठ होता है, तो एक सौ आठ डिग्री को तीन से भाग देंगे तो छत्तीस डिग्री हो जाएगा, यानी ए बराबर कितना आ गया, छत्तीस डिग्री। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे। तो क्या पूछ रहा था कि ए का मान ज्ञात कीजिए, तो ए का मान कितना हो जाएगा, छत्तीस डिग्री। और यहाँ पे दिया हुआ था कि टू ए एक न्यून कोण है, ठीक है, तो न्यून कोण है इसलिए इस तरह से हल हुआ है।
प्रश्न चार, यदि टेन ए बराबर कॉट बी तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री। तो प्रश्न चार में क्या दिया हुआ है? तो दिया हुआ है टेन ए, टेन ए बराबर कॉट बी, टेन ए बराबर कॉट बी ये दिया हुआ है। तो सिद्ध करना है कि ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री। अब देखिए टेन ए बराबर कॉट बी है तो इसमें ये सूत्र लगाएंगे। देखिए टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा और कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है टेन थीटा। तो या तो यहाँ पे टेन थीटा को कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा लिख लें या कॉट थीटा को नब टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा लिख लें। तो थीटा की जगह पे ए है, ठीक है, टेन ए है, तो टेन ए को हम लिख सकते हैं कॉट नब्बे डिग्री माइनस ए या कॉट ए को लिख सकते हैं टेन नब्बे डिग्री माइनस ए, ठीक है। तो इसी सूत्र पे हल होगा, यानी टेन थीटा बराबर क्या होता है कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा और कॉट थीटा बराबर होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। तो किसी भी किसी एक को बदल सकते हैं, या तो टेन को कॉट में बदल लें या कॉट को टेन में बदल लें, दोनों को नहीं बदलना है, किसी एक को बदलना है। तो किसी को भी आप बदल सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए हम कॉट को बदल लेते हैं टेन में, ठीक है। तो टेन ए को टेन ए ही रहने देंगे। कॉट थीटा बराबर क्या होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे टेन नब्बे डिग्री टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा की जगह पे बी है, देखिए कॉट थीटा, थीटा की जगह पे क्या है बी है, तो कॉट थीटा बराबर होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा की जगह पे क्या है बी है, तो इसको कोष्टक में कर लेंगे। तो इस तरह हम लिख सकते हैं टेन ए बराबर टेन नब्बे डिग्री माइनस बी, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा, थीटा की जगह पे बी है तो टेन नब्बे डिग्री माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा कॉट बी, तो कॉट बी के जगह पे इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कॉट बी बराबर होता है टेन नब्बे डिग्री माइनस बी, तो इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे बराबर के दायां तरफ भी टेन है और बराबर के बायां तरफ भी टेन है, तो जो कोण है दोनों के साथ वो भी बराबर हो जाएगा, यानी ए बराबर हो जाएगा नब्बे डिग्री माइनस बी के, क्योंकि इधर भी टेन थीटा है और इधर भी टेन थीटा और दोनों बराबर है। तो इधर देखिए थीटा की जगह पे क्या है नब्बे डिग्री माइनस बी और इधर है थीटा की जगह पे ए है, तो जब दोनों तरफ टेन है तो थीटा भी बराबर होगा, यानी दोनों तरफ का कोण भी बराबर होगा। तो लिख लेंगे ए बराबर नब्बे डिग्री माइनस बी, इस तरह हम लिख लेंगे। अतः अब यहाँ पे माइनस बी है बराबर के दायां तरफ, बी क्या है माइनस में है, तो बी को इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, यानी ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, इस तरह लिख लेंगे, ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री। तो यही सिद्ध करना था, ठीक है। तो कह रहा था सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, तो देखिए सिद्ध हो चुका है, तो बस इतना ही इसको करना है। तो इसमें कौन सा सूत्र लग रहा है, तो इसमें लग रहा है टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा। तो कॉट थीटा की जगह पे क्या लिख देंगे, टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा। प्रश्न पाँच अब हल कर लेते हैं यहाँ पे। तो प्रश्न पाँच में है, यदि सेक फोर ए बराबर कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री, जहाँ फोर ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच में क्या दिया हुआ है, सेक फोर ए यानी सेक चार ए, सेक चार ए बराबर सेक चार ए बराबर कॉसेक, कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री, सेक चार ए बराबर कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री ये दिया हुआ है। और क्या कह रहा है कि फोर ए यानी चार ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात करना है। तो इस तरह लिख लेंगे। अब इसमें देखिए सेक थीटा बराबर क्या होता है, तो सेक थीटा बराबर होता है कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। तो सेक थीटा की जगह पे क्या लिख लेंगे, कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, ठीक है। तो सेक थीटा, थीटा की जगह पे चार ए है, यानी सेक चार ए बराबर क्या हो जाएगा, कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस चार ए यानी फोर ए। तो या तो सेक को कॉसेक में बदल लें या कॉसेक को सेक में बदल लें, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, दोनों में से किसी एक को बदलना है। या तो सेक को कॉसेक में बदल लें या इसको सेक में बदल लें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो किसी को भी बदल करके आप बना सकते हैं। तो हम इसको बदल रहे हैं। तो सेक थीटा बराबर क्या होता है, कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, यानी लिख लेंगे कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा की जगह पे चार ए है, तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। और फिर इसको लिख लेंगे कॉसेक ए माइनस बीस डिग्री। तो कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस चार ए, यानी सेक चार ए को क्या लिख लेंगे, कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस चार ए, क्योंकि कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। तो सेक थीटा के जगह पे क्या लिख लेंगे, कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस थीटा, थीटा के जगह पे क्या है, चार ए है, ठीक है। तो सेक चार ए बराबर हो जाएगा कॉसेक नब्बे डिग्री माइनस चार ए, तो इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए दोनों तरफ कॉसेक हो गया है, बराबर के दायां तरफ भी कॉसेक है और बराबर के बायां तरफ भी कॉसेक है। तो जब दोनों बराबर के दोनों तरफ कॉसेक है तो उसका कोण भी बराबर हो जाएगा, यानी थीटा भी बराबर हो जाएगा। जैसे बराबर के बायां तरफ में थीटा के जगह पे है नब्बे डिग्री माइनस चार ए और बराबर के दायां तरफ थीटा के जगह पे है ए माइनस बीस डिग्री। तो जब दोनों तरफ कॉसेक है तो कोण भी बराबर होगा दोनों तरफ का। तो लिख लेंगे यहाँ पे नब्बे डिग्री माइनस चार ए बराबर ए माइनस बीस डिग्री। तो नब्बे डिग्री माइनस चार ए बराबर ए माइनस बीस डिग्री लिख लेंगे, क्योंकि दोनों तरफ क्या है, कॉसेक है, तो कोण भी बराबर हो जाएगा। तो इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे नब्बे डिग्री प्लस बीस डिग्री, अब माइनस बीस डिग्री है, बराबर के दाएं तरफ क्या है, माइनस बीस डिग्री है, तो माइनस बीस को बाएं तरफ लाएंगे तो प्लस बीस डिग्री हो जाएगा, बराबर ए को ए ही रहने देंगे यहीं पे, और माइनस चार ए को इधर लाएंगे तो प्लस चार ए हो जाएगा, बायां से दायां तरफ आके, तो इस तरह लिख लेंगे। अब नब्बे जोड़ बीस कितना हो जाएगा, एक सौ दस, तो एक सौ दस डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, चार ए प्लस ए, इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा पाँच ए, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, अतः ए बराबर, अब बराबर के दायां तरफ पाँच जो है ए के साथ गुना में है तो भाग में हो जाएगा, यानी एक सौ दस डिग्री बटा पाँच, बराबर के दायां तरफ पाँच गुना में है ए के साथ, तो पाँच को बायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी ए बराबर कितना हो गया, एक सौ दस डिग्री बटा पाँच, पाँच से इसको भाग देंगे, पाँच दूना दस, एक इधर गया तो दस हो गया, यानी पाँच दूना दस, कितना आ गया इसका उत्तर, ए बराबर बाईस डिग्री। तो ए बराबर कितना हो गया, बाईस डिग्री। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है, ए बराबर बाईस डिग्री। तो लिख देंगे अतः कोण ए, कोण ए बराबर 22 डिग्री। इसका उत्तर क्या आ गया, 22 डिग्री। तो चार ए एक न्यून कोण कह रहा था, तो देखिए 22 गुना चार करेंगे तो 88 डिग्री आएगा, जो कि एक न्यून कोण है, 90 डिग्री से कम है। चार ए, तो ए कितना आया 22, अगर चार से इसको गुना करेंगे तो 88 डिग्री आएगा, जो कि एक न्यून कोण है। तो इस तरह इसको हल करेंगे।